आप सभी कैसे हैं? अभी इस video में हम 195.3 में divide करेंगे 0.63 का। इसको हम ऐसे फ्रैक्शन के रूप में भी लिख सकते हैं। देखिए, आप जानते हैं जो divide के चिन्ह के बाद लिखी हुई संख्या उसका divide करना होता है। जिसका divide करना होता है उसको हम कहाँ लिखते हैं? आपके यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में लिखते हैं। जिसमें divide करना होता है उसको यहाँ सेंटर में लिखते हैं और यहाँ पर अपना रिजल्ट यानी भागफल लिखेंगे। आप जानते हैं कि जब भी पॉइंट दिखे तो हमें पहले क्या काम करना है, इस पॉइंट को हटाना है। बच्चे पॉइंट देखते ये सोचते हैं कि divide बहुत मुश्किल हो गया है, divide कैसे होगा पता नहीं क्या करें, लेकिन आज के बाद आप ऐसा नहीं सोचेंगे क्योंकि मैं आपके लिए इसका समाधान लेकर आया हूँ। देखिए, यहाँ पर नीचे पॉइंट हटेगा तो ऊपर गुणा आएगा एक, पॉइंट के बाद कितना अंक है, दो अंक है तो जीरो। अब यहाँ पॉइंट हटेगा तो यहाँ गुणा आएगा एक, पॉइंट के बाद एक अंक है तो एक जीरो आ गया। ये मल्टीप्लाई में है, ये divide में है तो कैंसिल होगा। कैसे? जीरो से जीरो कैंसिल हो गया। ऊपर कितना रह गया, दस। अब ये पॉइंट हट गया है तो उन्नीस सौ तिरपन गुणा दस कितना आ गया, उन्नीस हज़ार पाँच सौ तीस बन गया। नीचे कितना रह गया, सिक्सटी थ्री रह गया। तो इस divide का मीनिंग क्या है, सिक्सटी थ्री का divide करना है हमें किसमें, इसका divide हम कब कर पाते हैं, जब दिए गए संख्या इससे बड़ा हो। दो अंक की संख्या दो अंक के साथ तुलना करो, क्या इससे बड़ा है, नहीं है, तो फिर अगला अंक शामिल कर लो। देखिए स्टेप बाय स्टेप समझेंगे तो आपके लिए divide करना आसान हो जाएगा और एक बार समझना है, ज़िंदगी भर नहीं भूलेंगे क्योंकि आप बेसिक सीखने जा रहे हैं। ठीक है, फिर इसको जैसे हम तीन से गुणा करते हैं, नौ छः थ्री अठारह, वन नाइन्टी फाइव से बड़ा नहीं आना चाहिए। इसको एक से लेकर नौ तक की संख्या से गुणा करेंगे, यानी इससे छोटा मिलना चाहिए, ये ध्यान रखें। देखिए divide कब कर पाएंगे, जब ये 63 से बड़ा हो, लेकिन 63 को ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे कि इससे छोटा रहना चाहिए, ये भी ध्यान रखें। ये देखिए थोड़ा सा स्टार्टिंग में आपको मुश्किल लग सकता है, लेकिन प्रैक्टिस के बाद आपके लिए आसान होने वाला है। कितना आ गया, छः। ठीक है, फिर ऊपर से एक अंक यहाँ ले आते हैं, कितना बन गया, सिक्सटी थ्री। सिक्सटी थ्री का सिक्सटी थ्री में divide हो गया एक बार, कितना आ गया सिक्सटी थ्री, फिर उन्होंने घटाया जीरो आ गया, फिर ऊपर से जीरो यहाँ, जीरो में किसी भी संख्या का divide कितनी बार होता है आपका, जीरो बार होता है। फिर हमने घटाया जीरो आ गया, तो divide कंप्लीट हो गया। ये आपका भागफल है, इसके बराबर हम अपना क्या लिखते हैं, भागफल लिखते हैं। तो इस प्रकार से अभी हमने क्या सीखा, 195.3 में 0.63 का divide किया, कितना मिल गया, 310 मिल गया।